होगी। और मैं ऐसा भी मानता हूँ कि आपके हाथों में एक पेंसिल भी होगी। जो YouTube से सुन रहे हैं, उनसे भी मैं कहना चाहता हूँ कि जब भी इसको सुने तो सामने एक पुस्तक ज़रूर रख ले। पेंसिल हाथ में हो तो शब्दों को समझने में थोड़ी और सरलता आपको आगे भी महसूस हो। ये मूक माटी एक ऐसा साहित्य है कि इसके पहले, चूँकि मुझे यहाँ पर आए हुए करीब 20 वर्ष होने को जा रहा है, तो मैंने इसको अपने हाथ में कई बार उठाया है। कई बार लोगों को इस बात के लिए इंस्पायर किया है कि आप मूक माटी पढ़िए। कई बार हमारे बैग का ये एक उपहार जैसा रखा हुआ एक साधन मात्र बना है। कई बार इसको मैंने हाथ में उठा करके पढ़ने की कोशिश भी की है, लेकिन कभी समझ में नहीं आई ऐसी मूक माटी। और हर बार जो मैं गलती करता रहा, सामने किसी का ग्लास चमक रहा है मेरी आँख में। कई बार जब मैं ऐसा करता रहा, बार बार सोचता रहा कि मूक माटी में ऐसा क्या लिखा है, ऐसा कुछ खास तो है नहीं, शब्दों का खेल है, थोड़ी जादूगरी ऊपर से नीचे ऐसी दिखाई गई, बार बार ऐसा सोचता था, लेकिन ऐसा था नहीं। फिर बाद में मूलाचार की मुझे वो गाथा याद आई जिसमें लिखा था कि किसी भी साहित्य को, किसी भी ग्रंथ को पढ़ने से पहले उन आचार्य की आज्ञा लेना बहुत जरूरी होता है। बत्तीये जिन वराणाम खीयदि पुब्ब संचयम कम्मम आर्य पसायण विद्यामंताय सिद्धंति। कि यहाँ पर कहते हैं कि बत्तीये जिन वराणाम, जिनेंद्र भगवान की जो भक्ति होती है, खी यदि पुब्ब संचयम कम्मम, पूर्व में जितने भी संचित कर्म हैं उनको वह छपित कर देती है। और क्या होता है, आर्य पसायण, आचार्य के प्रसाद से विद्या मंताय सिद्धंति, विद्या की, ज्ञान की और मंत्रों की प्राप्ति होती है। अगर आचार्य उसके लिए कभी आशीर्वाद न दें तो ग्रंथ आपके हाथ में होकर के भी आपकी जीवन शैली को सहयोग नहीं करता।
तब मुझे बाद में जब ये कारिका याद आई तो सर्वप्रथम मैं उन गुरुदेव को बार बार नमस्कार इस बात के लिए करता हूँ कि भगवंत, इतनी बार आपका ये ग्रंथ, ये साहित्य हाथ में उठाया, लेकिन कभी ऐसी कल्पना भी नहीं करी कि इसको पढ़ने से पहले भी आपसे पूछना पड़ेगा या आपसे आज्ञा लेनी पड़ेगी। तो जयकारा इसी बात का घोतक होता है जब भी हम लगाते हैं किसी भी भगवान का, किसी भी गुरु का। दो चीजें होती हैं कि एक तो हम उनको ऊँचा मानते हैं और दूसरी चीज उनके चरणों में हम माथा टेकते हैं। तो झुकता है ऐसा बोलते हैं ना, भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी महाराज की। तो ये दो चीजें होती हैं, एक आदमी को ऊंचाई दी जाती है और एक आदमी का समर्पण भी जयकारे में दिखाया जाता है। तो जिसके प्रति भी हम जयकारा लगाते हैं उनके चरणों में जब तक हमारा हृदय नहीं झुकता तब तक हमारा सिर भी नहीं झुक सकता। तो जब मैंने गुरुदेव के चरणों में बारंबार नमस्कार किया, उनसे प्रार्थना की और कमरे में जो मेरे चित्र गुरुदेव का लगा, मैं उनसे बार बार एक ही बात कहता कि आप हो और आपकी मूक माटी है, अगर कुछ बिगड़ जाए तो हम जवाबदार नहीं हैं। तो आचार्य श्री जी भी अपनी मुस्कुराती मुद्रा में इतना आशीर्वाद देते हैं कि यह मूक माटी जैसे ही मैंने गुरुदेव को अंतःकरण से शुद्धि पूर्वक नमस्कार करके प्रणाम करके ये कहा कि भगवान मेरा सहयोग करें, तो नवीनतम शब्द शैलियाँ अपने आप मस्तिष्क पर एक आकार लेती हैं। आपको तो ये बात ज्ञात होगी कि किसी भी साहित्य को परिष्कृत करने के लिए उसकी एक व्याकरण भी होती है। वैसे तो व्याकरण के ग्रंथ अलग होते हैं, हिंदी के अलग होते हैं, संस्कृत के अलग होते हैं, अन्य भी भाषाओं के ग्रंथ अलग होते हैं, लेकिन उन्हीं ग्रंथों का सहारा लेकर के और किसी भी शब्द को जब आकार दिया जाता है तो उसकी सुंदरता लाख गुना बढ़ जाती है। पहले भाषा, फिर भाषा के परिष्करण के लिए व्याकरण, और भाषा और व्याकरण दोनों को मिला करके जो रचना आपके सामने प्रस्तुत की जाती है वो विद्वानों के मस्तिष्क पर रखने के योग्य होती है। यह मूक माटी इसके रचयिता एक भाषाकार हैं और इसके व्याकरणकार हैं, व्याकरण करने वाले जो आचार्य होते हैं ना, व्याकरणाचार्य होते हैं। ऐसे ही जैसे ये मूक माटी एक भाषा है, इसके कृतिकार तो पूज्य गुरुदेव हैं ही, इसके, इसकी व्याकरण, इस साहित्य की व्याकरण है पूज्य मुनिराज श्री अभय सागर जी महाराज।
कि अगर पूज्य मुनिराज श्री अभय सागर जी महाराज की वाणी और उनकी दिमाग और उनकी लेखनी से इनके एक एक शब्दों का और परिष्करण ना हुआ होता तो जितने सुंदर रूप में यह हमारे और आपके सामने प्रस्तुत है, शायद हम इस अनमोल कृति से बहुत दूर खड़े होते। तो मैं पूज्य मुनि श्री अभय सागर जी महाराज को भी बार बार नमस्कार करता हूँ कि इस मुख माटी को जब भी मैं किसी को कुछ देने का प्रयास करूँ तो परोक्ष रूप से वो भी मेरा बार बार सहयोग करें। इस मूक माटी के और भी सहयोगी घटक हैं बंधुओं। इसमें सबसे पहले मुझे नाम याद आता है मुनिराज श्री निर्वेक सागर जी महाराज। क्यों? आपको उन्हीं का नाम क्यों याद आता है? तो मैं ये बात बस कुछ इस तरीके से बताना चाहूँ कि मान लीजिए एक माँ के दो पुत्र हों और दोनों पुत्र के बीच में करीब 20-22 साल का अंतर हो। अब आप कल्पना करो कि एक माँ के दो पुत्र और दो पुत्रों में से एक पुत्र से दूसरे पुत्र के बीच में 22 वर्ष का अंतर हो, तो जो दूसरा छोटा सा नवजात शिशु पैदा होता है उसको भाई भाई समझ के नहीं पालता, बाप समझ के पालता है। उसमें वो सारे गुण होते हैं जो एक पिता के अंदर होते हैं। तो यहाँ पर यह पूज्य गुरुदेव की यह जो अनुपम कृति है, यह तो आज पहली बार मेरी वाणी का या फिर मेरे विचार का विषय बन रही है, लेकिन मेरे जो अग्रज मुनिराज हैं, जो दिखने में मेरे भाई के जैसे हैं, लेकिन 20 साल, 22 साल, 25 साल, 30 साल और 35 साल पुराने हैं, जब तक मैं उनकी लेखनी और उनकी कृतियों का अवलोकन न कर लूं, तब तक मुझ जैसे छोटे शिशु के लिए यह मूक माटी का व्याख्यान बहुत दुर्लभ है। तो वो जो भाई होकर के भी पिता का रोल हमेशा जिंदगी में अदा कर रहे हैं, ऐसे पूज्य मुनि श्री निर्वेक सागर जी महाराज, ऐसे पूज्य मुनि श्री अभय सागर जी महाराज, और भी जो बहनें होकर के भी माँ जैसा प्रतीति महसूस करा रही हैं, ऐसी कई आर्यिका वृंद को मैं स्मरण में रखते हुए ही इस मूक माटी के बारे में कुछ कहने के लिए अपने आप को सक्षम महसूस कर पाता हूं। पहला यह जो अध्याय है, चार भागों में, चार खंडों में यह मूक माटी की संरचना है बंधुओं।
सर्वप्रथम संकर नहीं, वर्ण लाभ के नाम से पहले भाग को हम देखने का प्रयास कर रहे हैं। उसमें हमने शुरुआत में प्रस्तावना देखी और मूक माटी के पहले शब्द को अगर आपके पास पुस्तक है तो आप उसमें अपने नेत्रों का भी प्रयोग करके देखें। उसमें दिखाई दे रहा है, आचार्य भगवंत कहते हैं, सीमातीत शून्य में। कल ये भाव याद नहीं आया, आज लगा कि सीमातीत की भी कोई व्याख्या हो सकती है, जिसको अनंत कहा जाता है, और वह अनंत एकमात्र ज्ञान गुण के धारी सिद्धों को कहा, क्योंकि किसी भी साहित्य के बारे में जब भी आप कुछ भी रचना करते हैं तो सर्वप्रथम बड़े बड़े गुरुओं को या आचार्यों का या संतों को या फिर अरिहंतों को नमस्कार किया जाता है। तो इस साहित्य में किसी को नमस्कार नहीं किया गया क्या? अगर ऐसा सोचा जाए तो यहाँ पर सीमातीत शब्द से उन अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठियों का हमें स्मरण होता है और वे शून्य में मतलब अतीव आकाश में विराजमान है, जहाँ नीलिमा छाई है और इधर नीचे निरी नीरवता आई है। ऊपर तो सीमातीत शून्य में आकाश में वे सिद्ध परमेष्टि हैं, उनको भी हमारा बारंबार नमस्कार है। और यहाँ नीचे एक ऐसा समय गुरुदेव दिखाना चाह रहे हैं कि वो समय कैसा है, आप देखिए, अंदाज करेंगे, एक अंदर इमेजिंग करेंगे तो समझ में आता है। नीचे निरी नीरवता छाई है, बिल्कुल शांत वातावरण है। और कैसा है तो अगली दो पंक्तियों में कहते हैं गुरुदेव, निशा का अवसान हो रहा है, उषा का अब आन हो रहा है। मतलब रात्रि जाने वाली है, निशा मतलब रात्रि, और उषा का मतलब सूर्य का उदय होना चाहता है। लेकिन हम संस्कृत ग्रंथों में कहीं किसी अन्य शब्द को टटोलें तो गुरुदेव भारत की कुछ प्राचीन संस्कृति और की ओर अपना मस्तिष्क ले जाना चाह रहे हैं। वो आपका ध्यान भी उस तरफ आकर्षित करना चाह रहे हैं। शायद आप वो सूक्ति भूल गए होंगे, जहाँ एक तरफ कहा जा रहा है असतो मां सदगमय, निशा का अवसान हो रहा है और उषा का अब आन हो रहा है। वहाँ गुरुदेव बार बार ये कहना चाह रहे हैं, तमसो मां ज्योतिर्गमय, तमसो मां ज्योतिर्गमय, कि मुझे अज्ञान के अंधेरों से अब भगवान आप ज्ञान के उजालों की ओर ले चलो। ऐसी विनीत प्रार्थना इन दो पंक्तियों में पूज्य कृतिकार के द्वारा की गई। फिर उसके बाद साहित्यिक भाषा से लेकिन संकेत देते हुए कहते हैं, भानु की निद्रा टूट तो गई है, मतलब भानु का मतलब सूर्य। भानु की निद्रा टूट तो गई है, परंतु वह अभी लेटा है मां की मार्दव गोद में। भानु की मां कौन हो सकती है? यहां पर क्योंकि आचार्य भगवंत खुद कहते हैं कि भानु की निद्रा, भानु को पुत्रवत बता दिया कि भानु की निद्रा टूट तो गई है, परंतु अभी वह लेटा है मां की मार्दव गोद में, मुख पर अंचल लेकर करवटे ले रहा है। भानु की मां का नाम प्राची है बंधुओं, क्योंकि पूर्व दिशा ही पूर्ण प्रतापी दिनपति को जनने वाली। आपने ये बात तो कई बार पंक्तियां पढ़ी होगी ना, पूर्व दिशा ही पूर्व पूर्ण प्रतापी दिनपति को जनने वाली। तो भानु की मां का नाम प्राची है। वह सूर्य जो पूर्व दिशा से उदित होता है, तो मां की मार्दव गोद में, पूर्व दिशा की उस मृदु मृदुतम गोद में वह लेटा हुआ है। यह सूर्य लेटा हुआ कब होता है, आपने कभी देखा है? ग्रीष्म ऋतु में सूर्य कभी लेटता नहीं, दौड़ता है। यह जो शरद ऋतु आ रही है ना बंधु, इसके बाद जब हेमंत ऋतु आएगी तब आपको सूर्य के लेटे होने का एहसास होगा। जब आप जग गए होंगे और आप ये सोच रहे होंगे अभी तक नहीं निकला, अभी तक नहीं निकला, अभी तक नहीं निकला, उस समय की जिंदगी कुछ और होती है। और वो बिल्कुल ये अभी का समय है, यही शरद पूर्णिमा का, जब सुबह की थोड़ी सी गुलाबी ठंडक आपके मन को एक अलग आनंद देती है। और अगर आपने कभी ब्रह्म मुहूर्त देखा हो, वो आगे वाली पं-, आने वाली पंक्तियों में खुद गुरुदेव कहेंगे, तो उस समय जो सूर्य की शांति होती है, आप देखना धीरे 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 वो निकलता है और आंखों को इतना आनंद देता है। जैसे बच्चा धीरे से उठता है और चद्दर हटा करके जब माँ के सामने खड़ा होता है, तो माँ को प्रतिदिन अपने छोटे से बालक को देख करके जो आनंद उमड़ता है, माँ होगी कोई तो जानता होगी, जानती होगी कि छोटे से बालक जब अपना बिस्तर छोड़ करके, चद्दर हटा करके और सामने खड़ा होता है, माँ कुछ भी काम कर रही होती है, उस माँ के अंदर का ममत्व उसको देख करके प्रफुल्लित हो जाता है। ठीक ऐसे ही यहां पर गुरुदेव दर्शन कराना चाहते हैं कि माँ की मार्दव गोद में मुख पर अंचल लेकर वह लेट करवटे बदल रहा है, लेटा हुआ है, करवटे ले रहा है। निकलूं कि नहीं निकलूं, उठूं कि नहीं उठूं, धीरे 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 जैसे बच्चा बार बार आपके धक्का देने पर उठता है, ऐसे ही शरद ऋतु या शीत ऋतु का जो सूर्य होता है वो धीरे धीरे उदित होता है।
उस समय की लालिमा कैसी है? तो कहते हैं प्राची के अधरों पर, प्राची कह लो या मां कह लो या पूर्व दिशा कह लो, प्राची के अधरों पर मंद मधुरिम मुस्कान है, सर पर पल्ला नहीं है, और सिंदूरी धूल उड़ती सी रंगीन राग की आभा भाई है भाई। इसका क्या अर्थ निकलता है? इसके लिए किसी कवि ने बहुत अच्छी बात कही। कवि ने कहा कि जिंदगी ना केवल, देखो शब्दों के साथ जियो तो समझ में आएगा। यहां पर लिखा है सिंदूरी धूल उड़ती सी रंगीन राग की आभा भाई है। और किसी कवि ने इस चार पंक्तियों के लिए कुछ चार पंक्तियां लिखी हैं, वो मैं आपके सामने दूं कि जिंदगी ना केवल जीने का बहाना, जिंदगी ना केवल जीने का बहाना, जिंदगी ना केवल सांसों का खजाना, जिंदगी ना केवल जीने का बहाना, जिंदगी ना केवल सांसों का खजाना, जिंदगी सिंदूर है पूरब दिशा का। प्राची पूर्व दिशा, सिंदूर और जिंदगी, जिंदगी सिंदूर है पूरब दिशा का, जिंदगी का काम है सूरज उगाना। कवि कितनी सहजता के साथ गुरुदेव की शब्दों में अपने शब्दों के साथ और जान डालने का प्रयास करते हैं। जिंदगी सिंदूर है पूरब दिशा का, आपकी जिंदगी भी सिंदूर है पूरब दिशा का, पश्चिम दिशा का नहीं है बंधु। पश्चिम दिशा और पश्चिम संस्कृति बिल्कुल अलग तरीके की है। हमारे यहां कहीं पर भी पश्चिम के यहां आराधना ही नहीं है, पूर्व की आराधना है, योग की आराधना है, साधना की आराधना है। पश्चिम भोग की आराधना है, दबाव की आराधना है। पूर्व के जानकार एक ही बात कहते हैं कि जब भी, एक ही बात गुरुदेव भी कहते हैं कि जब कभी भी सेना को, मतलब जब कभी भी संसार को जीतना हो तो सेना की जरूरत पड़ती है। ये पश्चिम वालों का काम है। हम तो पूर्व के उपासक हैं, जब कभी हमें अपने आप को जीतना हो तो साधना की जरूरत पड़ती है। वो सेना के बल पर विजयी बनते हैं और पूर्व में रहने वाले लोग साधना के बल पर विजयी बनते हैं। हम साधना के वो उपासक है कि जिंदगी का काम है सूरज उगाना। और रंगीन राग की आभा भाई है भाई। भाई शब्द के कई अर्थ होते हैं। भाई भाई को भी कहते हैं, भाई गुंडे को भी कहते हैं, भैया बहुत बड़ा भाई है, भाई है अपना, हाँ भाई शब्द उसके साथ भी प्रयोग होता है। और भाई शब्द यहां पर एक आचार्य भगवंत अलग चीज कह रहे हैं। और इंग्लिश कार ने कल ही मुझे बताया कि इंग्लिश कार ने जब इसका अनुवाद किया तो क्या लिखा, ब्रदर ओ ब्रदर।
भाई है भाई, इसी का जब इंग्लिश अनुवाद किया गया है मूक माटी का म्यूट क्ले में, तो उसमें साहित्यकार कभी भी अभिव्यंजना को प्रस्तुतिकरण नहीं कर पाए, उनके पास शब्द नहीं मिले तो उन्होंने ब्रदर ओ ब्रदर लिख दिया। जबकि भाई का मतलब यहाँ पर है कि मन को भा रही है वह सिंदूर, वो लालिमा, वो प्राची दिशा, वो सूर्य का उतना उठना हुआ जो आकार लेती हुई वह जो उसकी आकृति है, वो अंदर भा रही है, अच्छी लग रही है, उसमें मन रम रहा है। तभी तो आप ठंडी के उदित होते हुए सूर्य को देख करके अपनी नेत्र की ज्योति बढ़ाना चाहते हैं। त्राटक इसी समय किया जाता है बंधुओं, और जिनकी आँख में चश्मे लगे होते हैं उनको बताया जाता है कि शरद ऋतु के बाद, ये जो आपकी शरद ऋतु जाएगी, इसी शरद ऋतु में आप प्रतिदिन उगते हुए सूर्य को देख करके, उसकी लालिमा को देख करके अगर दो मिनट, चार मिनट, पांच मिनट धीरे धीरे अभ्यास करते हैं तो जिनका माइनस या प्लस का बहुत गहरा चश्मा होता है उनके नेत्र की ज्योति धीरे धीरे बढ़ती हुई और चश्मा धीरे से हट जाता है। यह सिंदूर की उस लालिमा की कीमत है जो शायद हम सबने कई बार कभी देखी ही नहीं हो। पिछली बार कब उगता हुआ सिंदूर देखा था <laughs> आपको भी याद नहीं होगा। आगे कहते हैं भगवान, लज्जा की घूंघट में डूबती सी कुमुदनी। पृष्ठ क्रमांक दो चल रहा है। लज्जा की घूंघट में डूबती सी कुमुदनी, प्रभाकर के कर छुबन से बचना चाहती है वह। देखो, कमल दो प्रकार के हैं। ठीक कहा है किसी ने कि एक कुमुदनी होती है जो रात्रि में चंद्रमा का सहयोग पाकर के खुलती है और खिलती है, और ठीक उस कुमुदनी के बगल में एक और कमल होता है। दोनों एक ही जगह से पैदा होते हैं, एक ही जगह पर रहते हैं, लेकिन एक को विकास चंद्रमा देता है। जैसे मान लो दो बहनें हों आपस में और दोनों का एक ही घर में विवाह हो जाए या अलग-अलग विवाह हो जाए, तो ऐसी कमल, कुमुदनी और कमल दोनों एक ही घर में, एक ही तालाब पे, एक ही स्थान पर पैदा हैं, लेकिन कुमुदनी छोटी सी वो रात में खिलती है चंद्रमा का प्रकाश पा करके। चंद्रमा की शीतल से खिलना और खुलना उसको पसंद है। तो यहाँ पर गुरुदेव कहते हैं लज्जा की घूंघट में है वो कुमुदनी जो चंद्रमा के प्रकाश में खिली है। उसको लज्जा क्यों आ रही है, वो क्यों लज, लाजवंती बन रही है? तो प्रभाकर की कर छुबन से बचना चाहती है वह।
क्योंकि कुमुदनी है और उसका प्रीतम है चंद्रमा, उसको प्रिय है चंद्र, तो कुमुदनी पति, कमलापति जो कहा गया, वो उस चंद्रमा सूर्य को भी कहा कहीं पर साहित्यकारों ने, ये कुमुदनी के पति, इसने अपने पति को चंद्रमा को स्वीकार किया। तो ये कुमुदनी प्रभाकर की कर छुबन से, प्रभाकर मतलब प्रवाह करोती, जो प्रकाश करता है सूर्य, उसकी कर छुबन से बचना चाहती है वह अपनी पराग को, सराग मुद्रा को, पांखरियों को ओट देती है। क्यों बचना चाहती है वो? क्योंकि उस कुमुदनी के लिए चंद्रमा तो प्रिय है, सूर्य पर पुरुष के जैसा है, और पर पुरुष के स्पर्श से वो क्या बचाना चाहती है? तो कहते हैं अपनी पराग को। पर पुरुष की छुबन से कुमुदनी बचाएगी क्या? खिल तो गई है, तो खिली हुई कुमुदनी के बीच में जो थोड़ी बहुत काली काली आपने थोड़ी बहुत बौड़ियां देखी हो, छोटी छोटी से वो जो तंतु देखे हो, उसमें पराग होता है और उससे खुशबू आती है, उसमें महक होती है, तब तो उसको पराग कहा। और उस वो पराग भी कैसा है? वो पराग भी सराग है। मतलब हमारे अंदर खुशबू हो और उस खुशबू को हमारे पति का स्पर्श पा करके हमारे अंदर वो खुशबू और बढ़ जाए और हम थोड़ा सा स्पर्श पा करके महक उठें, और उस पराग को मतलब उस खुशबू खुशबू को भी और उस खुशबू के साथ वो जो हमारी खुद की सराग अवस्था है, जो हमारे चेहरे पर चंद्रमा के स्पर्श से उत्पन्न हुआ सुख है, या फिर किसी पत्नी को पति के स्पर्श से पाया गया सुख है, ऐसी प्रेसी के सुख को वो जैसे पत्नी दबाती है अपने कमरे से बाहर निकलते वक्त, जैसे वो दबाती है किसी और को दिखाते वक्त, ठीक वैसे ही यहां पर वह जो कुमुदनी है वो कहती है कि बचाना बचना चाहती है वो प्रभाकर की कर छुबन से, और बचाती क्या है? तो अपनी पराग को और अपनी सराग मुद्रा को, दो चीज को वो कुमुदनी बचा रही है, क्योंकि उसका प्रीतम है चंद्रमा। पंखुड़ियों की ओट देती है, वहां पे पंखुड़ियां हैं, वो पंखुड़ियों से वह अपनी सुगंध को और अपने अंदर की लालिमा को चुपचाप धीरे से समेट करके बंद कर देती है। ठीक ऐसे ही जैसे यहाँ की इस भारतीय संस्कृति की लाजवंती स्त्रियां उस जिसको साड़ी कहते हैं उसमें से ऐसा पहनने का अद्भुत तरीका होता है कि वह उनकी सुंदरता एक उस आकर्ष करने वाले किसी और भी व्यक्ति के लिए शालीनता दिखाती है और पति को उसी साड़ी के माध्यम से सुंदरता दिखाई देती है।
तो पांखुरियों की ओट में जैसे उसने अपने पराग को समेट लिया, ठीक ऐसे ही भारतीय संस्कृति की नारी ने उस साड़ी के माध्यम से अपनी पूरी लज्जा, सील और सुगंधी और अपने संस्कार को समेट करके दिखा दिया। ये हमारे यहाँ का भारतीय परिधान है, पांखुरियों की ओट में समेट लेती है। और कैसा? लो इधर अधकुली खुली कमलिनी। ये तो कुमुदनी की बात हुई। अब नीचे क्या कहते हैं? लो इधर अधकुली कमलनी डूबते चाँद की चांदनी को भी नहीं देखती। डूबता हुआ चाँद कौन देखता है? कोई देखता है? नहीं देखता। देखो यहाँ क्या कहना चाहते हैं गुरुदेव कि लो इधर अधकुली कमलनी, वह जो सूर्य के प्रकाश से वो जो कमल खुलना चाहता है, कमलनी खुलनी चाहती है, वो डूबते हुए चाँद की चांदनी को भी नहीं देखती। चाँद को नहीं, चांदनी को। चाँद की चांदनी क्या है? उसकी किरणें। कभी आप बोलते हैं ना चांदनी, तो चांदनी का मतलब प्राय करके लोग किरणें लगा लेते हैं, लेकिन यहाँ पर साहित्यकार चांदनी का मतलब ताराओं को देख रहे हैं, कह रहे हैं। साहित्यकार कहता है कि यहाँ पर अधखुली कमलनी डूबते चाँद की चांदनी को भी नहीं देखती, क्योंकि चंद्रमा में तो बहुत प्रकाश है, उस प्रकाश से तो बहुत कुछ खुल जाता और खिल जाता है, लेकिन सूर्य के प्रति आकृष्ट उस कमलनी को चंद्रमा का प्रकाश तो बहुत दूर की बात है, चंद्रमा के द्वारा तारों को दिए गए प्रकाश को भी वह कमलनी नहीं देखना चाहती। तारों का भी थोड़ा प्रकाश होता है ना, लाइट होती है, वो भी आपकी आँख का विषय बनती है। तो यहाँ पर कहते हैं कि लो इधर अधकुली कमलनी डूबते चाँद की चांदनी को भी, चाँद को नहीं, चांदनी को भी नहीं देखना चाहती। और यहाँ पर एक और श्लेष निकाला जाता है कि जैसे जब कोई आदमी विकसित हो रहा हो और उसी के समय कोई आदमी पतन को प्राप्त हो रहा हो, तो उत्थान करने वाले पतन को प्राप्त होने, होने वाले लोगों को कब देखते हैं? मान लीजिए आपका भी कोई डिमोशन चल रहा हो या फिर आपके जीवन में एक पतन चल रहा हो, धन जा रहा हो, आपके यहाँ की व्यवस्थाएँ बिगड़ रही हो और आपके सामने का पड़ोसी धीरे से उठ रहा हो, खिल रहा हो, खुल रहा हो, उसके यहाँ धन बढ़ रहा हो, तो बात कैसा करता है वो आपसे? देखना पसंद करता है? भैया अभी कुछ मत बोलो, कहीं पैसा मांग बैठा तो।
कहीं कुछ उसने डिमांड कर दी तो। तो यहाँ पर क्या कहते हैं गुरुदेव कि लो अधखुली कमलनी डूबते चाँद की चांदनी को भी नहीं देखती। डूबते चाँद की चांदनी को कौन देखता है? किसी का धंधा चौपट हो रहा हो, किसी का जीवन अस्तित्व मिट रहा हो, समिट रहा हो, कोई दुख में हो और आप अपने सुख में लगे हो, तो आप क्या बोलते हैं? अभी उसकी तरफ देखो मत, अभी अपनी यात्रा बिगड़ जाएगी, अभी अपना फंक्शन बिगड़ जाएगा, छोड़ो उसको, अवॉइड कर देते हैं। तो डूबते चाँद की चांदनी को, चांदनी को भी आँख खोलकर नहीं देखती और क्या कहती है? ईर्ष्या पर विजय प्राप्त करना सबके बस की बात नहीं है, और वह भी स्त्री पर्याय में अनहोनी सी घटना। यहाँ पर आचार्य भगवंत क्या कह रहे हैं कि वह लो इधर अध खुली कमलनी डूबते चाँद की चांदनी को भी नहीं देखती, आँखें खोलकर ईर्ष्या पर विजय प्राप्त करना सबके बस की बात नहीं है, वह भी स्त्री पर्याय में अनहोनी सी घटना। स्त्री पर्याय में क्यों कह दिया महाराज ने, आचार्य भगवंत ने? तो जब इसी बात को मैंने पूछा कि क्या महाराज जी स्त्री पर्याय में ईर्ष्या बहुत होती है, रामटेक की बात है, मुझे याद आती है वो बात कि पूज्य मुनि श्री समय सागर जी महाराज और हम, हमारा, हम दोनों का बड़े महाराष्ट्री और हमारा कमरा आमने सामने था। तो बड़े महाराष्ट्री के साथ पास जब ये बात चल रही थी, पूज्य मुनि श्री अभय सागर जी महाराज चर्चा कर रहे थे और अभय सागर जी महाराज जी समय सागर जी महाराज जी के साथ चर्चा करते हुए जब अभय सागर जी महाराज जी ने समय सागर जी महाराज जी से यह बात पूछी कि यहाँ पर यह लिखा है महाराज श्री, ईर्ष्या पर विजय प्राप्त करना सबके बस की बात नहीं है और वह भी स्त्री पर्याय में अनहोनी सी घटना। तो समय सागर जी महाराज जी जो उदाहरण देते हैं उसने मन खुश कर दिया। समय सागर जी महाराज जी पूज्य मुनि श्री अभय सागर जी महाराज जी को उदाहरण देकर के बताते हैं कि देखो, <clears throat> एक इनबिल्ट मेमोरी होती है, मोबाइल होता है ना, तो उसमें एक इनबिल्ट मेमोरी होती है। क्या होती है कि आपने कोई मोबाइल खरीदा, उसके अंदर पंद्रह जीबी का, बीस जीबी का, पच्चीस जीबी का डाटा आप धर सकते हो। और फिर क्या है, बोले अगर उसी मोबाइल से कुछ और काम करना हो तो एक आउटबिल्ट मेमोरी को और डालना पड़ता है, कार्ड पुशअप और करना पड़ता है उसमें। ठीक ऐसे ही स्त्री पर्याय में ईर्षा इनबिल्ट क्वालिटी है।
कि वो किसी को दी नहीं गई है, कहीं से उसने लाई नहीं गई है, उस पर्याय में इनबिल्ट है, उसमें वो है ही। तो कोई कहता है, कोई पूछता है, क्या महाराज पुरुषों में नहीं होती? होती है? किसने कहा कि नहीं होती? ईर्ष्या पुरुषों में भी होती है, लेकिन उनके लिए तो पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि इनबिल्ट क्वालिटी है, उनके अंदर जन्म से पाई ही जाती है। कोई कहे कि नहीं महाराज ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होता, <clears throat> आप झूठ बोलते। आप बोल दीजिए एक बार, हम आपको आचार्यों की वाणी से इस बात को सिद्ध कर देंगे कि ईर्ष्या स्त्री के स्वभाव में जन्म से प्राप्त है। और जब सर्वार्थ सिद्धिकार से पूछा गया, क्या ईर्ष्या स्त्री का जन्मजात स्वभाव है, क्या उसके अंदर इनबिल्ट मेमोरी है, तो छठवें अध्याय के ग्यारहवें सूत्र में कसायोदया तीव्र परिणामस्य चारित्र मोहस्य इस सूत्र की व्याख्या करते हुए टीकाकार लिखते हैं स्त्री के स्वभाव के बारे में। क्या है, क्यों स्त्री पर्याय मिलती है, कैसे स्त्री पर्याय में जाना होता है और स्त्री की क्या सद्गुण होते हैं, क्या दुर्गुण होते हैं। तो वहां पे स्त्री पर्याय को प्राप्त करने के बारे में सर्वार्थ सिद्धिकार लिखते हैं, अलीका विधायिता संधान पररंध प्रेक्षित प्रबद्ध रागादि भी स्त्री वेदनीयस्य। स्त्री वेदनी कर्म के बंध का कारण क्या क्या है? अलीका विधायिता, अगर मान लो कोई जीव है, कोई आत्मा है, तो वो क्या करे, बहुत ज्यादा झूठ बोले, जैसे विधायक होता है वैसे ही वो कह दिया अलीका विधायिता, वो झूठ बोलने में माहिर है कोई भी जीव। और कैसा है, अतिसंधान। अतिसंधान कब किया जाता है? <clears throat> किसी भी चीज में खोजबीन कब की जाती है बंधु? सामान्य से नहीं, जब अंदर कुछ भाव पैदा होता है तो खोजते हैं। बोले दुनिया में अगर कोई बात पता नहीं चल रही है तो उस जीव को बता दो, वो दो दिन के अंदर उसका रिजल्ट निकाल करके दिखा देगी, उसके घर में ऐसा हो रहा था, तुम्हारी बात ऐसी थी। अतिसंधान करने में माहिर होती है। और आचार्य जी कहते हैं अतिसंधान अनुसंधान नहीं होता, लेकिन वो अतिसंधान को अनुसंधान समझती है और अतिसंधान करने में माहिर है। मैं नहीं कह रहा हूं, मेरे शब्द नहीं है, सर्वार्थ सिद्धिकार के शब्द हैं, आप ग्रंथ उठा करके देख लीजिएगा। अलीका विधायिता अतिसंधान, अतिसंधान करने में माहिर है। पररंध प्रेक्षित्व, दूसरे के दोष देखने की उस पर्याय वालों की बहुत ज्यादा आदत होती है। खुद के चेहरे की ललाई दिखाई नहीं देगी, दूसरे के दुर्गुण बहुत जल्दी दिखाई देते हैं। पररंध प्रेक्षित और कैसा, <clears throat> प्रबद्ध रागादि भी, उसका राग, उसका द्वेष सामान्य नहीं होता। उसमें आचार्य भगवंत कहते हैं प्रबद्ध, खूब ज़्यादा बढ़ा हुआ है। वो प्रेम भी करती है तो इतना करती है कि आप खुद सोचते हैं कि इतना क्यों करती है। और अगर अपने ही प्रेमी से द्वेष की स्थिति में आ जाए तो इतना करती है कि आप सोच भी नहीं सकते कि इतना द्वेष मेरी पत्नी होकर के मुझसे कैसे कर सकती है। तो उसके अंदर ये दोनों खूबियाँ हैं, राग और द्वेष वो अपनी उच्चतम सीमा तक ले जा करके करती है, अतिसंधान खूब करती है, परंद प्रेक्षित करने की उसकी दृष्टि रहती है, झूठ बोलने की आदत रहती है जिस जीव की, उसको या तो स्त्री पर्याय मिल चुकी होती है या वो स्त्री पर्याय में जाने की तैयारी कर रहा होता है। तो ईर्ष्या कहाँ कैसे पैदा हुई? अतिसंधान ईर्ष्या से ही होता है। दूसरे के दोष देखना ईर्ष्या से भी होता है, ये उसकी इनबिल्ट मेमोरी है। और उसमें ही अगर मान लो कुछ बाहर से और चीजें डाल दी जाएँ तब तो कहना ही क्या है। और ये ईर्ष्या भी दो प्रकार की होती है बंधु। ईर्ष्या दो प्रकार की महाराज, हमने तो ईर्ष्या शब्द सुना था अभी तक। आप ईर्ष्या की व्याख्या कर रहे हैं कि मूक माटी की? जानबूझ के। तो मैं आपको बताऊँ कि साहित्य को पढ़ने की दो कलाएँ होती हैं। एक कला तो ऐसी होती है कि उसका तटस्थ अन्वेषण कर लो, कुछ सोचो समझो नहीं, किताब उठाओ और पढ़ लो। लज्जा की घूंघट में डूबती सी कुमुदिनी प्रभाकर की करछुबन से बचना चाहती है वह, अपनी पराग को सराग मुद्रा को पांखुरियों की ओर देती है। पढ़ लिया, यह है तटस्थ अन्वेषण। इसमें कुछ निकलता नहीं है लेकिन आदमी पढ़ सब लेता है। और एक होता है कि उसकी, उसके बारे में चिंतन करो, मनन करो, इंप्लीमेंटेशन करने के लिए कुछ आवश्यक चीजों को बाहर निकालो, कुछ सोचो कि इससे हम अपनी लाइफ में क्या और इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो जब हम इस तटस्थ अन्वेषण को छोड़ करके इंप्लीमेंट करने के लिए कुछ चीजों को खोजते हैं, उस समय हमारी दृष्टि भी लिखने वाले की दृष्टि के जैसे थोड़ी दार्शनिक हो जाती है। तो जब यहाँ पर ईर्ष्या शब्द आ गया कि आँखें खोलकर नहीं देखती चांदनी को भी, क्यों नहीं देखती, क्या ईर्ष्या है? नहीं, ईर्ष्या नहीं है, बिल्कुल भी ईर्ष्या नहीं है। वह तो अपने सील की सुरक्षा में लगी है। और क्या है, ईर्ष्या पर विजय प्राप्त करना सबके बस की बात नहीं है, और वह भी स्त्री पर्याय में अनहोनी सी घटना है। उसको ईर्ष्या पे कभी विजय प्राप्त नहीं करा सकते। महाराज नहीं, हमारी पत्नी नहीं करती या फिर मैं नहीं करती, मान नहीं सकता कोई।
अब वो ईर्ष्या दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? देखो, लिख लो, दिमाग में समझ लो, कभी याद आएगी मेरी बात तो तुम्हारे सुधार का काम करेगी। पहली ईर्ष्या क्या होती है? कि पहली ईर्ष्या का स्तर ऐसा होता है कि आपने किसी वस्तु को देखा, किसी व्यक्ति को देखा, उसके सुंदर रूप को देखा, उसके पास उपलब्ध किसी भौतिक संसाधन को देखा और आप चिढ़ गए। कैसे चिढ़ गए? जैसे आप दो नंबर को काम करा तब तो इतना पैसा है। मर्सिडीज में बैठना तो चाहते हो, लेकिन मर्सिडीज में बैठे हुए व्यक्ति को देख करके तुमको तुम्हारे मन के अंदर क्या भाव पैदा होता है? पापी है। जैसे अब दो नंबर वाले हैं, एक नंबर वाले को तो दाल रोटी नहीं मिल रही है, हमारी साइकिल से स्कूटर नहीं आ पा रही, जब मर्सिडीज में जैगवार में घूम रहा हो। तो ये एक ईर्ष्या है। कैसी ईर्ष्या है कि दूसरे को देख करके हमारे मन के अंदर पैदा हुई है। हम चाहते हैं वो चीज जो उसके पास है, लेकिन उस चीज को देख करके, उस व्यक्ति को देख करके हम उससे घृणा करते हैं। और जब तक वो चीज नहीं आएगी आपके पास तक, जब तक आप उस चीज को देख करके घृणा करेंगे। चीज हमको कैसे मिलेगी कि आप उस चीज को देख करके अगर ये करने लगे कि कितना तेज इसका पुण्य है, ये जो चाहता है उसको मिल जाता है। जब आपके विचारों में ऐसा समीकरण बन जाए, कभी आप खुद आजमा के देखना, कोई महिला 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 में देख लेना, मान लीजिए किसी महिला का रंग साफ सुथरा है, वो सरस्वती के जैसी देख रही है, तो उसको देख करके दूसरी दुर्गा बन जाती है। अपने आप समझती क्या है अपने आप को, कहाँ की साड़ी पहनी है, कहाँ का ये पहना है। ईर्ष्या पर विजय प्राप्त करना स्त्री पर्याय में सबके बस की बात नहीं है। बिल्कुल झक सफेद साड़ी पहनी है तो भी कुछ नहीं है, सफेद साड़ी है मात्र, सोलह हाथ की भी पहनी है, उसको देख करके भी ईर्ष्या हो जाती है, इतनी सफेद कैसे पहनी है, हमारी इतनी साफ क्यों नहीं है। हाँ? ऐसा एक स्वभाव बन जाता है कि वो वस्तु, वो स्थितियां, वो चीज हम चाहते हैं, लेकिन हम उस चीज को देख करके घृणा करते हैं, सामने वाले की निंदा करते हैं, जबकि उस वस्तु को पाने का विज्ञान कहता है कि अगर आपको वो वस्तु चाहिए तो जिसके पास है उसके पुण्य की अनुमोदना करिए। मान लीजिए किसी स्त्री ने किसी स्त्री के कान में एक हीरे का बाला देख लिया, तो कोई स्त्री किसी स्त्री की अनुमोदना कर दे, बहुत तेज पुण्य है तेरा बहन, तेरा पति तेरे को खूब देता है, बस ऐसा सोच लो एक बार। और अगर मान लो एक दो महीने तक भी आपकी ऐसी पॉजिटिव एनर्जी अंदर से निकलती रही, देखना एक दिन आपका पति आपसे बोलेगा कि हमारे पास थोड़े से पैसे बचे थे, हमने सोचा कि ना सही प्योर हीरा, लेकिन जर्किन वाला उठा करके हमने तुम्हारे कान के लिए लेकर के आ गए।
तो पत्नी वो सोचेगी कि अरे हमने तो ओरिजिनल हीरे के बारे में सोचा था, जर्किन आया। लेकिन पत्नी ये नहीं सोचती कि दो महीने से बार बार मैं महाराज के कहने पर उसके पुण्य की अनुमोदना कर रही थी। उसके पुण्य उसके पुण्य की अनुमोदना करते करते मेरे मन का जो पतलापन था, वो पतलेपन के कारण मुझे जर्किंग का हीरा मिला और भावनाओं के कारण बिना कहे पति ने हीरे जैसा बाला ला करके मेरे कान में पहना दिया। आपने मांगा नहीं पति से, पति खुद ही लेकर के आ गया। बोले, इसकी हीरे पे नज़र है, पति की भी, जहाँ आपकी नज़र है, वहाँ आपके पति की भी नज़र है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये मत भूल जाइएगा कि जिस नज़र से जिसको आप देखते हैं, उस नज़र से वो आपको नहीं देखते। पत्नियाँ सोचती हैं कि पति ने नहीं देखा, पति को नहीं पता। बड़ी तीखी नज़र रहती है, वो तुरंत पकड़ लेते हैं कि ये क्या चल रहा है इसके दिमाग में। आपने सोचा कि मुझे साड़ी चाहिए, उसके पहले समझदार पति ला करके साड़ी दे देता। बोले, ये पकड़ो, हम तीन दिन पहले समझ गए थे तुम्हारी साड़ी की इच्छा है। और इसी समझदारी के कारण ही तो बेहतरीन गृहस्थी चलती है। ईर्ष्या पर विजय प्राप्त करना सबके बस की बात नहीं, ये तो हो गई बाहर की ईर्ष्या। जब आप किसी और को देख करके और अपने मन के अंदर ईर्ष्या का भाव पैदा करते हो, एक होती है अंदर की ईर्ष्या। अंदर की ईर्ष्या क्या है? कि उसको बाहर का कोई निमित्त नहीं मिलता, बाहर उसको कोई परेशान नहीं करता, बाहर कोई नोकर्म नहीं है उसको ईर्ष्या पैदा करने वाला। वो बैठे बैठे अपने आप से ईर्ष्या करती है। कोई भी जीव, पुरुष हो या स्त्री, ईर्ष्या दोनों के अंदर है। अब देखो कैसा करता है। हमारा रंग अच्छा नहीं है, हमको हाइट अच्छी नहीं मिली, हमारे बाल सफेद हो रहे हैं, हमारे बोलने का तरीका सही नहीं है, हमारे शरीर से बदबू आती है। ऐसे आपके प्रकृति ने जो आपको दिया है, उस दी हुई वस्तु के प्रति आपको आदर भाव नहीं है, स्वयं के प्रति आदर भाव नहीं है। तो ये जो दूसरी ईर्ष्या होती है, ये दूसरी ईर्ष्या जो होती है नाना प्रकार के रोगों की उत्पत्ति का कारण होती है। जब आप बार बार अपने बारे में इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स खुद ले आते हैं अपनी लाइफ में, आपको लगता है कि यार मेरे पास तो कोई क्वालिटी नहीं है, मैं कुछ कर ही नहीं सकता, ना मेरे पास टैलेंट है, ना मेरे पास कोई ज्ञान है, ना मेरे पास कोई फाइनेंशियल कंडीशन है, यहाँ तक तो ठीक है, अच्छा व्यवहार भी नहीं है, माता पिता भी सपोर्ट नहीं करते, गाड़ी भी अच्छी नहीं है, मैं खुद ही अच्छा नहीं हूं। ऐसा डिप्रेशन जोन में आप अपने अंतर्मन को जा करके प्रकृति के द्वारा, आपके पुण्य के द्वारा मिली हुई प्रत्येक वस्तु का आप निरादर करते हैं, प्रत्येक वस्तु का, जबकि वो कलर प्रकृति प्रदत्त है। आप कितना भी लीप पोत लें उससे आप हट नहीं सकते। आपकी हाइट है, आपकी पर्सनालिटी है, ये सब प्रकृति प्रदत्त है, लेकिन आपको स्वीकार नहीं है।
और ये स्वीकार नहीं होने के कारण आप बार बार आईना देखते हैं। बार बार सोचते हैं कि यार थोड़ा और गोरा होता तो अच्छा रहता, थोड़ी हाइट और लंबी होती, थोड़ी पर्सनालिटी होती, थोड़ी इसके जैसी, थोड़ी उसके जैसी, थोड़ी उसके जैसी। और ये स्वयं की ईर्ष्या का भाव धीरे धीरे एक आध दिन, दो दिन का हो तो ठीक है। शुरुआती माहौल में देखना कभी ईर्ष्या का भाव स्वयं के प्रति नहीं रहता। तो छोटे बच्चे होते हैं, आठ साल, दस साल, ग्यारह साल, बारह साल के, इनके अंदर चेहरा नहीं देखना, कपड़े ढंग के नहीं पहनना, कुछ भी है, कैसा भी है, चल रहा है। कोई विचार नहीं है। क्यों? ना बाहर की ईर्ष्या है उसके अंदर, ना अंदर की ईर्ष्या है। वो सहज जीवन जीता है। और जो लोग सहज जीवन जीते हैं, इन्हीं के पैरों की पूजा की जाती है। उन्हीं कन्याओं की पूजा की जाती है बंधु कन्या भोज में। किनके अंदर? जिनके अंदर ईर्ष्या का भाव तनिक भी पैदा नहीं हुआ है, ऐसी कम उम्र की बच्चियों को प्राय करके लोग घर में बुला करके और भोजन इत्यादि कराते हैं। क्यों? अभी तुम में वो बात नहीं आई। और जैसे ही धीरे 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 उसमें ईर्ष्या बढ़ती है, और आप लोग अपनी लाइफ स्टाइल में खुद देखिए, क्या आप प्रकृति के द्वारा दिए गए अपने शरीर से संतुष्ट हैं? क्या आपको ऐसा लगता है कि मेरे अंदर किसी भी बात की कोई कमी नहीं है? मेरी ज़िंदगी का कल भी चाम एक नंबर था, आज भी चाम एक नंबर है। मैं आज भी बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहा हूँ। ना मुझे मेरे रंग से मतलब है, ना मेरी हाइट से, ना पर्सनालिटी से, ना आवाज़ से, ना अंदाज से, ना अदा से, ना अदब से। सब कुछ बेहतरीन है। ऐसा आप अपने बारे में कब सोचते हैं? और जिनके जो लोग ऐसा अपने बारे में नहीं सोच पाते हैं, वो फिर ऊपर की चीज़ों से अंदर के उस दुराभाव को ढाकने का प्रयास करते हैं। मेरे अंदर सुंदरता नहीं है तो मैं सुंदर साड़ी या सुंदर सूट पहन लेता हूँ। मेरे अंदर अच्छी क्वालिटी नहीं है तो मैं अच्छा चश्मा लगा लेता हूँ, अच्छी महँगी घड़ी पहन लेता हूँ, अच्छी एसेसरीज पहन लेता हूँ, अच्छे काम कर लेता हूँ। ये जो अच्छा अच्छा कर करके तुम बाहर की चीज़ों से अपने आप को ढांकते हो, इससे ढकी हुई चीज़ दिखाई अलग देती है और तुम अलग दिखाई देते हो, तुम्हारी चीज़ें अलग दिखाई देती हैं। उसके बाद भी तुम्हारे अंदर वो इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स एवरी टाइम बना रहता है। ये अंदर की ईर्ष्या बहुत खतरनाक होती है। क्या खतरनाक होती है कि जब आप अपने आप से ईर्ष्या करते हैं तो ये एक पुत्र पैदा करती है जिसका नाम है तनाव। ईर्ष्या का पुत्र है तनाव। अब वो जब तनाव पैदा हो जाता है, जैसे ही ज़िंदगी में तनाव आया और जब वो लगातार धीरे धीरे करके बना रहता है तो उस तनाव के कारण आपके शरीर के किसी भी एक कमज़ोर पार्ट में अटैक हो जाता है। किसी का हार्ट कमज़ोर है तो लगातार ईर्ष्यालु व्यक्ति का कभी हार्ट अटैक आ जाएगा। मान लीजिए लीवर कमज़ोर है तो आपका वही तनाव आपके लीवर को खराब कर देगा। कई बार पाचन तंत्र को खराब कर देगा। मान लीजिए थोड़ा भी हड्डियों में कमज़ोरी है, वही ईर्ष्या आपके उस हड्डियों में घुस करके आपको ऑर्थोराइटिस की प्रॉब्लम पैदा कर देगी।
ये मैं मन से नहीं बोल रहा हूं, इन सब के पीछे का संविधान है, एक बुक है, आप उसको पढ़ सकते हैं कि शरीर की बीमारियां शरीर में बाद में पैदा होती हैं, पहले मन में पैदा होती हैं। और जो बात आपको खाई जाती है, मात्र उन्हीं बातों से आपका शरीर धीरे धीरे खराब होता चला जाता है। ये ईर्ष्या सबसे ज्यादा आपको खाई जाती है, इससे बचने का निरंतर प्रयास करना चाहिए बंधु। बाहर वाली ईर्ष्या से तो फिर भी आप बच सकते हैं, उसके लिए तो आप संसाधन जोड़ सकते हैं, लेकिन अंदर की ईर्ष्या से बचने के लिए मैं निश्चित मानता हूं कि गुरुदेव के वे शब्द कि स्वयं के शत्रु से, स्वयं की मानसिकता से लड़ने के लिए आपको साधना की जरूरत होती है। उसके लिए साधना मांगती है। ईर्ष्या पर विजय प्राप्त करना सबके बस की बात नहीं है। स्त्री पर्याय में अनहोनी सी घटना। फिर आगे कहते हैं, अबला बालाएं सब, अबला हैं और बालाएं हैं, वो तारागण का समूह। तरला ताराएं अब छाया की भांति, छाया के जैसे जैसे व्यक्ति के पीछे उसकी छाया चलती है, ठीक ऐसे ही सारे तारागण का समूह जो है छाया की भांति अपने पतिदेव चंद्रमा के पीछे पीछे हो छुपी जा रही हैं कहीं सुदूर दिगंत में। देखो यहां पर क्या अच्छी बात कह रहे हैं, क्योंकि रचनाकार जो होता है वो अपने समय का कंठ होता है बंधु। कोई भी रचनाकार अपने समय का कंठ होता है और उसके कंठ में उस समय के हो, साथ होने वाली प्रत्येक गतिविधियों का प्रस्तुतिकरण किया जाता है। जब ये रचनाकार ने इस रचना को रचा है, उस समय के माहौल का दर्शन रचनाकार करा रहे हैं कि पत्नियां कैसी होती थीं, कि अबला बालाएं सब तरला तालाएं ताराएं अब छाया की भांति अपने पतिदेव चंद्रमा के पीछे पीछे हो छुपी जा रही हैं कहीं सुदूर दिगंत में। क्यों? दिवाकर उन्हें देख न ले, इस शंका से। आचार्य श्री जी ने जिस समय ये 38 वर्ष की उम्र में यह गुरुदेव ने जब ये काव्य लिखा था, उस समय की भौतिक परिस्थितियों के वातावरण का प्रस्तुतिकरण किया जा रहा है कि कोई दाम्पत्य, जो दंपति रहते थे उनकी आचार संहिता कैसी रहती थी, कैसी आचार संहिता रहती थी कि अबला बालाएं अब तरला ताराएं अब छाया की भांति। पत्नी कैसी होती थी? पति की छाया की भांति अपने पतिदेव के पीछे, अपने पतिदेव चंद्रमा के पीछे पीछे हो छुपी जा रही है कहीं सुदूर दिगंत में, किस भ्रम से कि दिवाकर उन्हें देख न ले, इस शंका से।
ये आज से 35 वर्ष पहले की इसी धरती के कंठ की आवाज है। और आज की आवाज क्या है महाराज? आज की आवाज है कुछ ऐसा कर कमाल। आज की आवाज क्या है? कुछ ऐसा कर कमाल। अगर इन चार शब्दों को आप समझ रहे हो तो आप समझ सकते हैं कि आज वर्तमान परिस्थितियां इतनी प्रतिकूल हो गई हैं कि अबला बालाएं अब, तरला तालाएं अब गाना गाती हैं, कुछ ऐसा कर कमाल मैं तेरा हो जाऊं, किसी और कहूं फिलहाल मैं तेरा हो जाऊं। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी शर्म की बात है बंधुओं, क्योंकि रचनाकार जिस समय प्राकृतिक परिस्थितियों से परिचित थे, उस व्यवहार से परिचित परिचित थे, उनके कंठ ने जो शब्द निकाले वो बताते हैं कि उस समय की, हमारे समय की परिस्थितियों में पत्नियां पति की अनुचर होती थी, उन्हीं के साथ जीना, उन्हीं के साथ रहना, उन्हीं के साथ जीवन यापन करना, और एक पति जैसा मिल गया उसके साथ रह करके अपने पतिव्रत धर्म का पालन करना। जैसे उस कुमुदनी का चंद्रमा के प्रति आकर्षण था, ऐसे ही पत्नियों का अपने पति के प्रति आकर्षण था। लेकिन इस 35 सालों में आज परिस्थितियां ऐसी बन गई हैं। मैंने एक शब्द कहा ना कि प्रत्येक रचनाकार अपने समय का कंठ होता है। आप भी एक रचनाकार हैं, आप भी आप हैं या आप हैं, आप दोनों चाहे स्त्री हो या पुरुष, एक रचनाकार हैं और अपने घर के अंदर रह करके एक सृष्टि की आप रचना करने में निमग्न हैं। आज के रचनाकार की मानसिकता कैसी है? 35 वर्ष पूर्व की मानसिकता आज के रचनाकार की नहीं है। आज का रचनाकार जिन भौतिक संसाधनों को देख करके अपने आप को प्रेरित करता है, आज के रचनाकार के अंदर, आज की अबला बालाओं के अंदर, आज की तरला ताराओं के अंदर ये भावनाएं उठने लगी हैं, कुछ ऐसा कर कमाल मैं तेरा हो जाऊं, किसी और कहूं फिलहाल मैं तेरा हो जाऊं। यह बहुत दुखम और विशद परिस्थितियां हैं बंधु। हम ऐसे टीवी सीरियल्स देखते हैं जिन सीरियल्स में इस बात की बार बार प्रेरणा दी जाती है कि एक पति छूट गया तो दूसरा रख लो, दूसरा छूट गया तो तीसरा रख लो। एक ही पत्नी के पांच पांच पति होते हैं, कुछ बाहर भी होता है, कुछ अंदर भी होता है, किसी से लिव इन रिलेशनशिप चलती रहती है। और इन सब चीजों के जीवन के बीच में हम अपना जीवन इतना सादगीपूर्ण जीते हैं कि बाहर से देखने पर हम बिल्कुल शरीफ नजर आते हैं। लेकिन मैंने कहा ना कि इस पुस्तक को पढ़ने से पहले, साहित्य को पढ़ने से पहले आप अपना हृदय खोल करके रखना।
और एक एक शब्द को उस समय की परिस्थितियों से आज की परिस्थितियों के साथ जोड़ करके देखना, आपको पता चलेगा मात्र 35 वर्षों में कितना परिवर्तन आ गया है। जहाँ 35 साल पुराने लोग किसी भी चीज में शर्म महसूस करते थे, आज आदमी खुल करके सामने आता है और इस शब्द को बार-बार कहने में उन्हें कोई आपत्ति नहीं है। ये मूक माटी उन हर जवान युवक और युवती को सुननी और समझनी होगी। अगर आपको लगता है कि आपके घर के अंदर पुत्री है जो 13-14 साल की है, 15 साल की है, 12 साल की है, 20 साल की है, आपको लगता है कि पुत्र है जो टीनेजर्स लाइफ में जी रहा है, 13 टू 19 इयर्स ओल्ड, इसको टीनेजर्स लाइफ कहते हैं। इन टीनेजर्स लाइफ में अगर कोई आपके बच्चे का जीवन यापन हो रहा है, आप उसको प्रेरित करिए इस बात के लिए कि तुम्हारा अभी भानु का उदय हो रहा है, मां की मार्दव गोद में तुम लेटे हुए हो, वहां मुनिराज मूक माटी पढ़ा रहे हैं, जाकर के सुनो। क्योंकि युवा वर्ग के लिए जैसे तरुण भानु की कीमत है, अबला बलाओं की कीमत है, ठीक ऐसे ही आज भी वर्तमान परिस्थितियों में जिन्होंने जिंदगी के 60-70 साल जी लिए हैं, वो तो अस्ताचल की सूर्य और लालिमा को लेकर के अपना जीवन जी रहे हैं। लेकिन जो बाल भानु है, चाहे वो स्त्री पर्याय में हो या पुरुष पर्याय में, उनको ये मूक माटी एक बार जरूर सुननी चाहिए। हर एक शब्द में रस को उसको जीना चाहिए। क्यों? अगर आप संस्कार नहीं दे पाए हैं तो कम से कम अपने बच्चे को एक घंटे का समय दे दीजिए। आपको लगता है कि मेरा बच्चा मेरे हाथ से बाहर है, हो जाएगा, ऐसी शंका भी है, तो उससे कहिए बेटा एक घंटे का समय निकालो, साढ़े आठ से साढ़े नौ, चाहे यूट्यूब चैनल हो और चाहे महाराज जी के सामने हो, जाकर के लेकिन मूक माटी सुन करके आओ। और जिनके हाथों में किताब नहीं है बंधुओं, उससे ना मूक माटी बात करेगी ना मूक माटी कार बात करेंगे। मैं आपसे फिर कहूं कि कल भी जब आप यहां पर सुनने समझने के लिए आए तो पुस्तक और पेंसिल आपके हाथ में होना चाहिए। जीवन निर्माण करना है तो पुस्तक, पेंसिल और संत की बात तीनों जब तक आपके हाथ में नहीं होगी, आप अपना विकास नहीं कर पाओगे। क्योंकि मूक माटी कुछ लोग मन से सुन रहे हैं, कुछ लोग कान से सुन रहे हैं। तो जो कान से सुन रहे हैं उनकी तो बिगाड़ पक्का है, लेकिन जो ध्यान से सुन रहे हैं उनकी बात ही कुछ और है। चाहे यहां सुन रहे हैं, चाहे घर में बैठ करके सुन रहे हैं। अबला बालाएं सब तरला तालाएं अब छाया की भांति अपने पतिदेव चंद्रमा के पीछे पीछे हो छुपी जा रही हैं कहीं सुदूर दिगंत में। चंद्रमा कहां जा रहा है? क्योंकि भानु पूर्व से उदित हो रहा है तो चंद्रमा पश्चिम दिशा में जाकर के सुदूर दिगंत में, मतलब अस्ताचल में पश्चिम में जाकर के वो चंद्रमा छुपना चाहता है। वहीं पर जाकर के सारी ताराएँ जो चंद्रमा को पति मान चुकी हैं उनके साथ जाकर के छुपना चाहती हैं। क्यों? दिवाकर उन्हें देख न ले, दिवाकर उन्हें देख न ले। और यहाँ पर क्या है, घर के अंदर की स्थिति कैसी है आप देखना, वर्तमान परिस्थितियाँ और उस समय की परिस्थितियाँ देखो कि यहाँ पर जो दिवाकर है, यहाँ पर जो चंद्रमा है, चांदनी सिर्फ चंद्रमा को नहीं दिखाना चाहती। घर के अंदर महिलाएँ क्या करती हैं, दो साड़ी निश्चित कर लेती हैं, यही पहननी है। क्यों? घर के अंदर पति भी रहते हैं, परिवार वाले भी रहते हैं, साड़ी खराब नहीं करेंगे। दो साड़ी घर के अंदर बिल्कुल सकल सूरत ऐसी दिखती है कई बार कि काम वाली बाई में और पत्नी में कोई अंतर नहीं। हाँ, और बाहर क्या होता है, जैसे ही बाहर जाना हो तो वो सरस्वती का रूप लेकर के घर से बाहर निकलती है। वो पति खुद देखता है कि ये मेरी पत्नी है, बोले हाँ। तो यहाँ पर बिल्कुल कंट्रोवर्सी है बंधुओं। क्या कंट्रोवर्सी आप देखिए कि जिसके सामने आपको अपनी सुंदरता रखनी चाहिए थी उससे तो आप सुंदरता छिपा रहे हैं, और जिससे बचना चाहिए था उसको जता रहे हैं। अबला बालाएँ दिवाकर उन्हें देख ना ले, इस शंका से मंद मंद सुगंध पवन बह रहा है, बहना ही जीवन है, बहता बहता कह रहा है। अगर आपको लगता है कि ये बात यथार्थ में सत्य है तो मैं आपको बस एक उदाहरण बा-, अपनी बात दूँ, क्योंकि समय आपका हो गया है, कि अगर आपको लगता है कि आप अपने पति के पतिव्रत का निर्दोष पालन कर रहे हैं, पत्नियों को लगता हो अगर ऐसा कि मैं अपने चंद्रमा के अलावा अपने जिंदगी में किसी को नहीं चाहती, चंद्रमा के अलावा मेरा कोई भी इस दुनिया में नहीं है, आप सजिए सवरिए, कोई मना ही नहीं है, आप बाहर भी जाइए तो बहुत सुंदर रूप लेकर के अपना जाइए, कोई बात नहीं है। एक छोटा सा नियम ले लीजिए, जिंदगी भी बचाएगा और जिंदगी भी बनाएगा। क्या ले लीजिए, आप तैयार होइए, क्योंकि आकर्षक दिखना सबका एक ह्यूमन नेचर है, हर आदमी चाहता है हम सुंदर दिखें, कोई बात नहीं, आप तैयार हो जाओ। लेकिन अगर तुम चांदनी हो चंद्रमा की, लेकिन तुम अगर अगर अबला बालाए तरला तालाए हो अपने चंद्रमा की, तुम तैयार होने के बाद एक संकल्प कर लो कि घर से बाहर निकलेंगे तो मास्क लगा करके निकलेंगे।
क्या है ये? ये देखो मजाक नहीं है। इतना भीषण समय आ गया है बंधुओं कि आप बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं है। ये कंट्रोल सिर्फ इतना सा हो सकता है जैसे वो सराग मुद्रा को पंखरियों की ओट देती है और अपने आप को समेट लेती है कि कहीं दिवाकर मुझे देख ना ले। आप अपने घर के अंदर मात्र इतनी सी आचार संहिता चालू कर दो, सिर्फ इतनी सी आचार संहिता कि हमारे घर की कोई भी बेटी है, हमारे घर की कोई भी बहू है, हमारे घर की कोई भी जवान कन्या है, वो घर से बाहर जब भी निकलेगी, शादीशुदा भी निकलेगी तो मास्क लगा के निकलेगी। अगर सिर्फ मास्क लगा लिया आपने सही ढंग से, तो सिर्फ इतनी सी पांखुरियों की ओट भी आपके शील व्रत का पालन कराने के लिए बहुत ज्यादा सहयोग करेगी बंधु, बहुत ज्यादा सहयोग करेगी। क्योंकि समय इतना बीभत्स है, बंबई दिल्ली मेट्रो में तो ठीक है, छोटे-छोटे गांवों तक में सिर्फ अगर चेहरे में थोड़ा सा नकाब होता तो बहुत अच्छी बात होती बंधुओं। पूरी तैयार होने की सब छूट है, सब अच्छा है, अच्छी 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 साड़ियां, अच्छी से अच्छी सुंदरता के रंग, लेकिन चेहरे में इतना सा नकाब की मर्यादा भी अगर जैन समाज में बन गई तो जैन समाज निहाल हो जाएगा। अगर आपको इस बात का, आपको मेरी बात सही लग रही हो और समर्थन में आप हैं, तो आप कल से मैं ऐसा मानता हूं कि उन जवान बालक बालिकाओं को यहां पे जरूर भेजेंगे, क्योंकि अगला मोटिवेशन जो शब्द आचार्य भगवंत यहां पे लिख रहे हैं वो अपने आप में बहुत गहरा और गंभीर है, जिसका कल अपन श्रवण करेंगे। आज अपना समय हो गया है, इन्हीं भावनाओं के साथ कि आपको मूक माटी सिद्ध हो, अहिंसा परमो धर्म की। भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी महाराज।